सो हेलो बच्चा गैंग, क्या हाल चाल? एक नंबर। और आपके सामने हाजिर है आपके गब्बर सर। तो गब्बर सर आए हैं, यानी कि आपके प्यारे ऋषभ त्यागी सर आए हैं lecture number six admission of a partner को लेकर। और ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है जिसमें जो छोटे मोटे बचे हुए टॉपिक्स हैं चैप्टर के लास्ट में उनसे भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। बट इस चैप्टर के लास्ट तक आते आते मैं आपको बताना चाहूंगा कि हम लोगों ने फंडामेंटल ऑफ partnership किया था, हम लोगों ने चेंज इन पीएसआर किया और फाइनली हम लोगों ने admission of a partner खत्म कर लिया है। आपके लिए इन चैप्टर में से most most important chapter first में से पांच adjustments आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए, कम से कम पांच से छह क्वेश्चन उसकी प्रैक्टिस करेगा। प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन के ऐसे क्वेश्चन जिनमें वैल्यू ना दी हो, मिसिंग वैल्यू वाले क्वेश्चन हो, पास एडजस्टमेंट के साथ साथ जो गारंटी वाले टॉपिक है उनको थोड़ा करके देखेगा। सेकंड चैप्टर की बात करी जाए तो सारे ऐसे ट्रिक्स ले लीजिएगा जिसमें आपको adjustments ही दे रखी हो, abnormal loss, abnormal profit, when capital expenditure को रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ट्रीट कर लिया हो, डब्ल्यूसीआर, आईएफआर, इन सारे चीजों को। एडमिशन वाले चैप्टर में जो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं गुडविल वाले वो, और एक बड़ा फुल फ्लेज क्वेश्चन यहां तक आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। आज की क्लास में हम उन टॉपिक्स को देखने वाले हैं। लास्ट लेक्चर्स में आपने देखा था कि अगर नए पार्टनर की कैपिटल गिवन ही ना हो तो हम उस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। आज की क्लास में हम देखेंगे कि अगर नए पार्टनर की भी कैपिटल गिवन हो तो हम पार्टनर्स की कैपिटल को कैसे एडजस्ट करते हैं। तो ये सामने आपके क्वेश्चन है, आप ही की बुक का क्वेश्चन है और लेटेस्ट एडिशन का क्वेश्चन है। यहां पर आपके पास दो पार्टनर हैं, एक्स और वाई, उनका पुराना रेशियो आपको गिवन है टू रेशियो वन और बैलेंस शीट आपके सामने है। अगर मैं बात करूं बैलेंस शीट में कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डालते हैं, तो यहां पर आपको रिजर्व फंड दिख रहा है, ये आप पार्टनर्स कैपिटल में बांटेंगे और इधर ऐसी कोई चीज नहीं है। आगे बढ़ेंगे तो Z एक नया पार्टनर है जिसको हमने एडमिट किया है, वन अपॉन फोर उसका शेयर है। Z चालीस हजार रुपए लेके आया है अपनी कैपिटल के रूप में और पंद्रह हजार रुपए लेके आया है अपने गुडविल के रूप में। हाफ जो गुडविल है वो ओल्ड पार्टनर्स ने विड्रॉ कर ली, तो जो आपका पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनेगा उसके डेबिट में आएगा। इन्वेस्टमेंट जिसकी वैल्यू दस हजार थी वो एक्स ने ले लिया, ठीक है। टाइपराइटर डेप्रिशिएट हो रहा है, फिक्स एसेट भी डेप्रिशिएट हो रहा है। एक पुराना कस्टमर जिसको आपने बैड डेब्ट मान लिया था उसने हजार रुपए देने का वादा किया है, बाकी आपको चीजें विड्रॉ करके चीजों को सारा करना है। चलिए, तो आपको वैसे तो जर्नल एंट्रीज पास करनी है, लेकिन मैं आपको पहले रिवैल्यूएशन अकाउंट बना के समझाऊंगा और उसकी मैं साथ-साथ आपको जर्नल एंट्रीज भी बताऊंगा।
आई होप कि आपकी ये जो सीरीज चल रही है इससे आपको थोड़ा बहुत तो हेल्प मिल रहा होगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कितना परसेंटेज आपकी अकाउंट्स में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आया है, ज्यादा इंप्रूवमेंट आया है, जितना भी आया है आप मुझे बताइएगा जरूर। तो रिवैल्यूएशन का ये साइड जो है वो आपका डेबिट साइड है और रिवैल्यूएशन का जो ये साइड है वो आपका क्रेडिट साइड है, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले यहां पर आपको दे रखा था investments are valued at rupees ten thousand. Investment की वैल्यू दस हजार, पहले कितनी थी आठ हजार, दो हजार का फायदा हो गया और ये इन्वेस्टमेंट पार्टनर ले गया, तो बाई इन्वेस्टमेंट टू थाउजेंड। उसके बाद टाइपराइटर डेप्रिशिएट हो रहा है बीस परसेंट से, तो घाटा है हमारे लिए जब कोई एसेट डेप्रिशिएट हो रही है, तो टू टाइपराइटर बीस परसेंट, तो टाइपराइटर की वैल्यू कितनी है पांच हजार, पांच हजार का बीस परसेंट निकालोगे तो आएगा आपका एक हजार, ठीक है, एक हजार। फिक्स एसेट्स भी दस परसेंट से कम हो रही है, तो फिक्स एसेट्स आपकी one lakh thirty seven thousand, तो तेरह हजार सात सौ का यहां लग जाएगा। टू फिक्स्ड एसेट्स तेरह हजार सात सौ। उसके बाद एक ओल्ड कस्टमर था जिसको आपने नल्ला मान लिया था, ये पैसे नहीं देगा, बट ठुकरा के मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखेगा, और उसने हजार रुपए दिए आपको, तो आपके लिए एक बेनिफिट है। आपने bad debts promise to pay, तो बाय बैड डेब्ट्स पैसा आ रहा है एक तरीके से, तो कम भी कर सकते हो इसे वन थाउजेंड रुपीज के हिसाब से, ठीक है। बस अब आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि लॉस ऑन रिवैल्यूएशन आएगा। इधर का टोटल आ रहा है आपका चौदह हजार सात सौ और इधर का तीन हजार, तो यहां पर आप देखोगे ग्यारह हजार सात सौ का बाई लॉस ऑन रिवैल्यूएशन आएगा। ये ग्यारह हजार सात सौ हम लोग बांट देते हैं पार्टनर्स में टू रेशियो वन में, तो ग्यारह हजार सात सौ टू रेशियो वन है ना, हाँ, तो ग्यारह हजार सात सौ इंटू टू अपॉन थ्री, तो जो एक्स है उसमें आएगा सात हजार आठ सौ और जो वाई है उसमें आएगा तीन हजार नौ सौ, और दोनों को जोड़ोगे तो आएगा ग्यारह हजार सात सौ, और ये आ गया आपका चौदह हजार सात सौ। ये आपका हो गया रिवैल्यूएशन कंप्लीट। अब आपको बनाना है पार्टनर्स कैपिटल में, लेकिन जब भी आपको इसकी जनरल एंट्रीज दी जाए, जनरल एंट्रीज कैसे करेंगे, जो भी रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड में जा रहा है उन एंट्रीज में रिवैल्यूएशन में क्या आएगा, डेबिट साइड में आएगा। जैसे अगर आपको टाइपराइटर की फिक्स एसेट की जनरल एंट्री पास करनी है तो revaluation account debit to typewriter, revaluation account debit to fix assets. और अगर आपको इनमें से दी हुई चीजों की एंट्री पास करनी है तो यहां पर रिवैल्यूएशन कहां हुआ है, क्रेडिट साइड में हुआ है, तो एंट्री में भी क्रेडिट साइड जाएगा। एंट्री हो जाएगी investment account debit to revaluation, bad debts account debit to revaluation, loss ये आपको बांट देंगे पार्टनर्स में। ठीक है, अब हम देख लेते हैं हमारा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, जो कि काफी मेन है इस क्वेश्चन में समझने के लिए। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, कितने पार्टनर, तीन है। डिंग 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 डिंग। अच्छा, ये आपका डेबिट साइड और ये आपका क्रेडिट साइड। यहां पर आपका particular X Y Z, particular X Y Z, और ये हमने क्लोज कर दिया। जब भी आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, हमारा फर्स्ट स्टेप क्या होता है सर? हमारा फर्स्ट स्टेप होता है पार्टनर्स की कैपिटल को यहां ट्रांसफर करना। तो बाय बैलेंस बीडी कितना कितना है, एक्स का 75,000, वाई का 62,000, तो एक्स का 75,000, वाई का 62,000 और जेड कितना पैसा लाया है, 40,000 लाया है गुडविल के, तो बाय बैंक, बाय बैंक चालीस हजार रुपये। उसके बाद आपको क्वेश्चन में रिजर्व फंड दे रखा था अठारह हजार का, तो ओल्ड पार्टनर्स में टू रेशो में बट जाएगा, तो शायद बारह हजार छह हजार आएगा, लेकिन हम एक बार चेक कर लेते हैं। अठारह हजार इंटू टू अपॉन थ्री, तो बारह हजार छह हजार आएगा। बाय रिजर्व फंड बारह हजार और आपका छह हजार। उसके बाद लॉस हुआ था रिवैल्यूएशन में, तो टू लॉस ऑन revaluation कितना कितना आया था बेटा? ये आया था आपका सात हजार आठ सौ और तीन हजार नौ सौ, सात हजार आठ सौ और तीन हजार नौ सौ, सात हजार आठ सौ और तीन हजार नौ सौ, ठीक है। अब और कुछ चीजें दिख रही हैं, आपसे कह रहा है कि जो हमारा पार्टनर है वो पंद्रह हजार की गुडविल लेके आया है। अब आपको क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है कि इसका जो वन अपॉइंट फोर है वो उसने कैसे लिया, तो इसका मतलब जो पुराना शेयर है उनका टू रेशियो वन वही क्या हो जाएगा, सेक्रीफाइस रेशियो हो जाएगा। तो पंद्रह हजार का टू अपॉइंट थ्री करेंगे तो ये आपका दस हजार और पांच हजार आ जाएगा। दस हजार एक बार करके देख लेते हैं, पंद्रह हजार इंटू टू अपॉन थ्री, तो ये आपका दस हजार और पांच हजार by premium for goodwill, by premium for goodwill दस हजार और पांच हजार। अब आपसे इस क्वेश्चन में कहा था कि जो गुडविल है उसमें से आधी गुडविल पार्टनर्स ने निकाल ली है, जो आपकी गुडविल है उसमें से आधी गुडविल पार्टनर्स ने निकाल ली है, यानी कि टू बैंक एक्स को दस हजार मिले, पांच हजार निकाल ली यानी आधे, और उसने आधे निकाल लिए ढाई हजार, ये आपने निकाल लिया है। अब हम एक बार बैलेंस करेंगे और फिर बैलेंस थोड़ा ऊपर करते हैं, अच्छा बैलेंस यहां कर लेते हैं। सबसे पहले एक्स का रोल करेंगे तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड प्लस बारह हजार प्लस दस हजार, तो यहां आ रहा है आपका नाइन्टी सेवन थाउजेंड। वाई का करते हैं सिक्सटी टू थाउजेंड प्लस छह हजार प्लस पांच हजार, तो ये आ रहा है सेवेंटी थ्री थाउजेंड, और जेड का तो चालीस हजार रहेगा ही रहेगा। अब यहां पर इसको माइनस कर देते हैं तो टू बैलेंस सीडी, तो आपका ये नाइन्टी सेवन थाउजेंड में से माइनस सात हजार आठ सौ और माइनस पांच हजार आप करोगे तो ये आपका आएगा eight four two zero zero.
सेवेंटी थ्री थाउजेंड में से आप माइनस करेंगे तीन हजार नौ सौ और माइनस करेंगे ढाई हजार, तो ये आ रहा है six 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 zero zero और ये आपका एज इट इज आ गया। अब सर ऐसे क्वेश्चन में हमें आगे क्या करना पड़ेगा? देखिए ऐसे क्वेश्चन में आपको आगे समझना पड़ेगा कि इन सारी चीजों को आपको कैलकुलेशन में कैसे लाना है। बट अगर आप यहां पर ध्यान दोगे इस क्वेश्चन में बैलेंस करने के बाद, तो यहां अरे यार एक्स ने इन्वेस्टमेंट लिया था, एक्स का इन्वेस्टमेंट, ओहो एक्स ने इन्वेस्टमेंट लिया हुआ है बेटा। जब भी किसी पार्टनर ने कोई एसेट्स ली है तो पार्टनर्स कैपिटल के डेबिट साइड में जाती है, तो टू इन्वेस्टमेंट, क्योंकि जब उसने कोई एसेट्स ले ली तो जाहिर सी बात है अब हमें उतना पैसा पे नहीं करना पड़ेगा जितना करना था, तो ये दस हजार रुपये और हो गया। तो यहां पर हम टोटल करते हैं नाइन्टी सेवन थाउजेंड माइनस सात हजार आठ सौ माइनस पांच हजार और माइनस दस हजार, तो ये बैलेंस आ रहा है to balance C D seventy four thousand two hundred. अब इसको हम बंद कर लेते हैं, चालीस हजार। अब ऐसे क्वेश्चंस में हमें और क्या करना होता है, जब भी एडजस्टमेंट वाला हमसे बोलेगा तो ऐसे क्वेश्चन में हमें और क्या करना होता है। सबसे पहले ये जो बैलेंस आपको दे रखा है इस बैलेंस को यहां उतारेंगे, बाय बैलेंस बीडी कितना seventy four thousand two hundred, sixty six thousand six hundred और आपका चालीस हजार। अब देखिए बच्चा, आपको इस क्वेश्चन में क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले इस क्वेश्चन में न्यू रेशियो निकालना पड़ेगा। एक्स और वाई का रेशियो क्या था, एक्स और वाई का रेशियो था टू रेशियो वन और जेड का शेयर कितना है वन अपॉन फोर। तो देखो let the profit be one करेंगे, let the profit be one करेंगे तो one minus one upon four, तो ये बचा हुआ प्रॉफिट आ गया थ्री अपॉन फोर। तो जो x है, x का शेयर कितना था, x का शेयर था two upon three into three upon four, तो थ्री से अगर मैं थ्री काट दूं तो ये आ गया टू अपॉन फोर। Y का था One upon three into three upon four, तो अगेन थ्री से थ्री काट दिया तो वन अपॉन फोर, और जेड का भी वन अपॉन फोर, यानी कि न्यू रेशियो आ गया two ratio one ratio one. अब हमें निकालनी पड़ेगी टोटल कैपिटल, और जो टोटल कैपिटल आएगी उसको अब हम इस रेशियो में बांटेंगे। जो Z है वो चालीस हजार की कैपिटल लेके आया है अपने वन अपॉन फोर शेयर के लिए, यानी कि हमने किसी का वन अपॉन फोर किया है और चालीस हजार निकल के आया है। आपको अगर टोटल कैपिटल चाहिए तो चालीस हजार इंटू फोर अपॉन वन कर दीजिए, यानी कि टोटल कैपिटल कितनी आ गई एक लाख साठ हजार। एक लाख साठ हजार को two ratio one ratio one में बांटोगे तो आपका आएगा अस्सी हजार, चालीस हजार और चालीस हजार। One lakh sixty thousand into two upon four, one lakh sixty thousand into one upon four और सेम, तो ये अस्सी हजार, चालीस हजार, चालीस हजार, यानी कि ये जो पार्टनर्स हैं इनका टू साइड में बैलेंस कितना आना चाहिए, टू बैलेंस अस्सी हजार, चालीस हजार और चालीस। तो ये जो एक्स है उसकी कैपिटल कितनी है सेवेंटी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड, होनी कितनी चाहिए अस्सी हजार, यानी कुछ कम है। तो ये जो एक्स है ये और पैसा लेके आएगा बाई बैंक। वाई की कैपिटल है सिक्सटी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और होनी कितनी चाहिए चालीस हजार, यानी कि ज्यादा है, तो ये पैसे निकाल लेगा, तो टू बैंक ये तो आपका निकाल लेगा छब्बीस हजार छह सौ और इसको शायद पांच हजार आठ सौ लाने पड़ेंगे। अस्सी हजार minus seven four two zero zero, हाँ पांच हजार आठ सौ इसे लाने पड़ेंगे। तो यहां पर ये हमारा बैलेंस हो गया, यहां पर ये हमारा बैलेंस हो गया। अब जब आप इसी क्वेश्चन की बैलेंस शीट बनाओगे तो वहां पर क्या करोगे बेटा, लायबिलिटीज में सबसे पहले अगर बात करी जाए सैंडरी क्रेडिटर्स में कुछ एडजस्टमेंट नहीं हुआ था, रिजर्व फंड आपका बढ़ चुका है और कैपिटल ये जो अभी आई अस्सी हजार, चालीस हजार, चालीस हजार, इससे आपको मतलब है। कैश एट बैंक में बहुत अच्छे से कैलकुलेशन करनी है, पांच हजार तो कैश ये हो गया, उसके बाद पार्टनर जो कैपिटल लाया वो प्लस कर देंगे, गुडविल लाया वो प्लस कर देंगे, हाफ गुडविल निकाल ली माइनस कर देंगे। उसके बाद ये जो पार्टनर्स कैपिटल में पांच हजार आठ सौ लेके आया उसे प्लस कर देंगे और ये इसको माइनस कर देंगे, उसके बाद जो आएगा वो कैश में ट्रीटमेंट करना है। इस तरीके से आपकी इसकी पूरी बैलेंस शीट हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, एबीसी पार्टनर्स हैं फर्म में, प्रॉफिट एंड लॉस रेशियो दे रखा है five ratio three ratio two, D को एडमिट किया है वन अपॉन एट के लिए, जिसमें से वन अपॉन एट दिया है ए ने और वन अपॉन एट दिया है बी ने, यानी कि सीधा सीधा न्यू रेशियो निकाल लेते हैं। पहले ए का शेयर है फाइव अपॉन टेन, ठीक है, डी आया है और ए और बी नहीं दिया है, ए ने दिया है वन अपॉन एट, तो एक बार एलसीएम कर लेते हैं टेन और एट का, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, तो टू टू जा फोर, टू जा एट, फाइव जा फोर्टी, तो ये आपका फोर फाइव जा ट्वेंटी माइनस फाइव, ये आपका आ गया फिफ्टीन अपॉन फोर्टी ए का। बात करी जाए बी का, तो बी का शेयर बी ने कितना दिया है, बी ने दिया है वन अपॉन एट, तो three upon ten minus one upon eight, LCM forty आ जाएगा, फोर थ्री जा twelve minus five, seven upon forty. C का शेयर कितना दे रखा है, टू अपॉन टेन, सी ने ना लिया ना दिया, तो फोर्टी लाने के लिए फोर का मल्टीप्लाई ऊपर और फोर का मल्टीप्लाई नीचे, तो एट अपॉन फोर्टी। और डी का शेयर कितना है बेटू, वन अपॉन फोर, तो टेन का मल्टीप्लाई नीचे और टेन का मल्टीप्लाई ऊपर, तो टेन अपॉन फोर्टी, यानी कि न्यू रेशियो आ गया आपका fifteen ratio seven ratio eight ratio ten, ये न्यू रेशियो है। अब आपको हमें क्वेश्चन में बोल रखा है कि जो आपकी टोटल कैपिटल है वो है तीन लाख बीस हजार रुपए, तो आप क्या करो, पहले तीन लाख बीस हजार को इस रेशियो में बांट लो, और आपको ए बी सी की कैपिटल दे रखी है एक लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड और सिक्सटी थाउजेंड, इससे कंपेयर करो कि कितना पैसा कितने किया है। तो देखो तीन लाख बीस हजार कैपिटल है, रेशियो है fifteen ratio seven ratio eight ratio ten, यही है क्या? हाँ, तो अब सबसे पहले ये आपका टोटल कितना आएगा, चालीस, तो तीन लाख बीस हजार into fifteen divided by forty, तो ए का आना चाहिए कैपिटल एक लाख बीस हजार, बी का आना चाहिए, बी का आना चाहिए तीन लाख बीस हजार into seven divided by forty, fifty six thousand.
तीन लाख बीस हजार into eight divided by forty, तो सी का आना चाहिए सिक्सटी फोर। तो हमें इन तीनों से मतलब है क्योंकि वो तो ले आएगा अपना शेयर। अब ए का एक लाख बीस हजार होना चाहिए, लेकिन यहां पर कितना है एक लाख, तो ए बीस हजार रुपए और लाएगा। बी का सेवेंटी फाइव थाउजेंड होना चाहिए, यहां पर है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड, तो बी को भी और पैसा लाना पड़ेगा लगभग उन्नीस हजार रुपए। सी का यहां पर है साठ हजार और होना चाहिए सिक्सटी फोर थाउजेंड, यानी कि चार हजार रुपए ये निकाल लेगा, ज्यादा लगा हुआ है इस तरीके से, है ना। फिर एक क्वेश्चन है आपके लिए, अच्छा क्वेश्चन है, अशोक और बीजू वर पार्टनर्स हैं, शेयरिंग प्रॉफिट है थ्री रेशियो वन, ओके। इसमें भी सबसे पहले देखो चंद्र वुड प्रोवाइड एक लाख अपनी कैपिटल के लेके आ रहा है, बीस हजार लेके आ रहा है गुडविल के, one third share. Ashok Biju Chandra would share profit equally, यानी कि इसमें आपको सेक्रीफाइस रेशियो निकालना है। Machinery would be reduced by ten percent, तो ये आपके रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड में डाल देंगे। एंड रुपीज पांच हजार would be provided for bad debts, ये आपके प्रोविजन के डेबिट साइड में आएगा रिवैल्यूएशन के। Stock would be valued at two lakh forty nine thousand four hundred, stock की वैल्यू है बढ़ गई twenty nine thousand four hundred C R में आ जाएगा। इतना करने से तो आपका रिवैल्यूएशन आ गया। बात करी जाए पार्टनर्स कैपिटल की, तो पार्टनर्स कैपिटल में पहले आप अशोक और बीजू की कैपिटल सीआर में डालेंगे। उसके बाद रिवैल्यूएशन में अगर प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, प्रॉफिट होता है तो सीआर साइड में, लॉस होता है तो डेबिट साइड में डालेंगे। फिर आप एक बार सेक्रीफाइस रेशियो निकालेंगे, और सेक्रीफाइस रेशियो निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, old ratio minus new ratio. तो अशोक का ओल्ड रेशियो क्या है थ्री अपॉन फोर, और new ratio Ashok Biju Chandra would be share equally one upon three, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन माइनस फोर, तो फाइव अपॉन ट्वेल्व, और बीजू का one upon four minus one upon three twelve, ये आपका थ्री वन जा थ्री माइनस फोर। ओ हो हो हो, ये जो दूसरा पार्टनर है ये भी गेन कर रहा है, यानी कि ये जो बीस हजार रुपए लेके आया नया पार्टनर, ये सारा का सारा अशोक को मिलेगा, और बीजू भी वन अपॉन ट्वेल्व के हिसाब से कुछ ना कुछ पैसा लाएगा। सर कितना लाएगा? देखो ये बीस हजार रुपए लेके आया क्योंकि इसका शेयर वन थर्ड था, उल्टा कर दिया साठ, बीस हजार इंटू थ्री अपॉन वन तो साठ हजार हो गया, तो सिक्सटी थाउजेंड का टोटल है और लाना है वन अपॉन ट्वेल्व, यानी कि पांच हजार रुपए और ये देगा, तो ए के तो क्रेडिट साइड में आ जाएगा और बी यानी बीजू के डेबिट साइड में आ जाएगा। उसके बाद ये जो चंद्र है ये एक लाख की कैपिटल लेके आया है, इसका शेयर है वन अपॉन थ्री, शेयर को उल्टा किया तो तीन लाख हो जाएगा, एक लाख इंटू थ्री।
शेयर इक्वली है, यानी कि एक लाख एक लाख एक लाख होना चाहिए। आप पार्टनर्स कैपिटल को बैलेंस करोगे और वहां पर देखोगे किसको कितना पैसा डालना पड़ेगा और कितना निकालना पड़ेगा। इस तरीके के क्वेश्चंस करने हैं। अब जब तक आपका नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा रिटायरमेंट वाला, मेरी आप सभी से छोटू सी रिक्वेस्ट है कि आप तब तक एडमिशन के फुल फ्लैज क्वेश्चंस कर लीजिएगा। एक सेशन में ऐसा भी रखूंगा जिसमें आपको मैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस और मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक्स दूंगा, यहां तक जहां तक अभी हमने करा है, ठीक है। तो अब तक मुझे बताइएगा कि ये तीन चैप्टर्स में आपका क्या हाल है, मस्त है, सुपर्ब है, बेहतरीन है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, खाना पीना खाते रहिएगा, माँ बाप का ध्यान रखिएगा। Tata, bye bye, see you, Gabbar sir, Gabbar army.